दोस्तों LIC का 2023 में एक और नया प्लान आ गया है, नहीं आने वाला है, अभी लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन इंफॉर्मेशन आ चुकी है हमारे पास। और ये एक टर्म इंश्योरेंस प्लान है और इस टर्म इंश्योरेंस की खास बात ये है कि अगर पॉलिसी टर्म के बीच में दुर्घटना नहीं होती है, समय पूरा हो जाता है, तो आपका जो जमा किया हुआ पैसा है वो आपको वापस लौटा दिया जाएगा। मतलब मैच्योरिटी के टाइम पर आपने जो जमा किया था वो आपको वापस हो जाएगा। बहुत से लोग ये नहीं जानते होंगे कि टर्म इंश्योरेंस क्या है, लेकिन मैं उनको एक लाइन में समझाना चाहता हूं कि टर्म इंश्योरेंस वो होता है जहां पर सिर्फ वहीं पर पैसा मिलता है जब पॉलिसी होल्डर की उस टाइम पीरियड में डेथ हो जाए। मतलब डेथ में ही आपको पैसा मिलता है। अगर पॉलिसी टर्म पूरा हो गया और डेथ नहीं हुई उस टाइम पीरियड के बीच में, तो आपका जितना भी पैसा जमा होता है वो सब खत्म हो जाता है, वेस्ट हो जाता है, आपको कुछ भी नहीं मिलता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि LIC आपके लिए ला रही है नया जीवन किरण प्लान, जिसका टेबल नंबर है 870। और ये एक टर्म इंश्योरेंस प्लान है, वो भी ऐसा टर्म इंश्योरेंस प्लान जिसमें अगर समय पूरा हो जाता है और पॉलिसी होल्डर के साथ कुछ भी नहीं होता है, किसी भी तरह की दुर्घटना नहीं घटती है, तो समय पूरा होने पर जो आपने पैसा जमा किया है वो आपको LIC वापस लौटा देगी। दोस्तों ऐसा अभी तक किसी भी टर्म इंश्योरेंस प्लान में पॉसिबल नहीं था, लेकिन अब LIC की वजह से और LIC के इस प्रोडक्ट की वजह से जिसका नाम है जीवन किरण, ये पॉसिबल हो गया है। और अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ टाइम पीरियड के बीच में हो जाए, मतलब जितने समय के लिए आपने पॉलिसी ली है उस बीच में हो जाए, तो आपको सम एश्योर्ड मिलेगा। दोस्तों आप जानते हैं कि इस पॉलिसी को लेने के लिए क्या-क्या कंडीशन है। सबसे पहले जानते हैं कि इस प्लान को लेने के लिए मिनिमम उम्र क्या है, वो है 18 साल। अगर 18 साल का व्यक्ति है तो वो इस प्लान को ले सकता है। और अगर मैक्सिमम एज की बात करें, मैक्सिमम उम्र की बात करें, तो वो है यहाँ पर 65 ईयर्स, यानी कि 65 साल। 18 साल से लेकर के 65 साल के लोग इस प्लान को ले सकते हैं। अब बात आती है कि इस प्लान को कितने समय के लिए लिया जा सकता है, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा। कम से कम इस प्लान को लेने के लिए आपको 10 साल के प्लान लेना होगा और मैक्सिमम आप इसे 40 साल का ले सकते हैं, यानी कि आप 10 साल से लेकर के 40 साल के बीच का कोई भी टर्म ले सकते हैं। अब बात आती है कि हमने प्लान तो ले लिया, लेकिन अब हम इसे कितने साल तक पे करेंगे। आपके पास इसमें दो ऑप्शन अवेलेबल है, एक तो रेगुलर प्रीमियम और दूसरा है सिंगल प्रीमियम। जो रेगुलर प्रीमियम है उसके अंदर आपको उतने ही समय प्रीमियम देना होगा जितने समय का आपने पॉलिसी टर्म लिया है। जी हाँ, और दूसरा जो सिंगल प्रीमियम है उसमें क्लियर हो रहा है नाम से कि आपको सिर्फ एक बार प्रीमियम देना है, उसके बाद कोई भी प्रीमियम नहीं जाएगा। अब बारी आती है कि इसमें हम कम से कम कितना सम एश्योर्ड यानी कि कितना कवर ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कितना ले सकते हैं। यहाँ पर मिनिमम सम एश्योर्ड है 15 लाख रुपए का। 15 लाख रुपए के ऊपर आप कितना भी ले सकते हैं, यानी कि मैक्सिमम सम एश्योर्ड की कोई भी लिमिट नहीं है। बस आपको कम से कम 15 लाख का सम एश्योर्ड इस प्लान के अंदर लेना होगा। इस प्लान में मिनिमम एज एट मैच्योरिटी भी दी गई है, मतलब जब आपकी पॉलिसी पूरी होगी, आपका पैसा वापस आएगा, उस वक्त कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए, वो यहाँ पर 28 साल दी गई है। यानी कि जब आपकी पॉलिसी पूरी हो उस वक्त कम से कम 28 साल उम्र होनी चाहिए। और यहाँ पर मैक्सिमम एज एट मैच्योरिटी भी दी गई है, मतलब जब पॉलिसी पूरी होगी तो उस समय पर आपकी एज ज़्यादा से ज़्यादा कितनी हो सकती है, वो यहाँ पर 80 साल दी गई है। तो दोस्तों अब इसे समझते हैं एक छोटे से एग्जाम्पल से। मान लेते हैं कि किसी की उम्र 30 साल है और वो इसे 40 साल के लिए लेना चाहता है। बेसिक सम एश्योर्ड वो ले रहा है कम से कम 1 करोड़ रुपए का, और उसके बाद इसमें वो पेमेंट का जो मोड ले रहा है वो है रेगुलर वाला, सिंगल वाला नहीं। तो दोस्तों इस केस में जो प्रीमियम जाएगा वो अभी क्लियर नहीं हुआ है, मतलब प्रीमियम कैलकुलेशन नहीं आई है अभी। ये मैं आपको आगे फ्यूचर में या ये कह लीजिए जैसे ही पता चलेगा मैं आपको एक वीडियो के जरिए बता दूंगा, या फिर आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहां पर आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको आपकी उम्र पर बता दूंगा कि आपके कितना प्रीमियम जाएगा। तो दोस्तों अब बारी आती है कि मैच्योरिटी पर उन्हें क्या मिलेगा। 30 साल वाले व्यक्ति ने 40 साल का टर्म लिया, यानी कि उस वक्त उनकी 70 साल की उम्र होगी, तो उन्हें मैच्योरिटी के टाइम पर जो उन्होंने पैसा जमा किया उस टाइम पीरियड के बीच में वो सारा का सारा LIC उन्हें वापस लौटा देगी। लेकिन दोस्तों अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ पॉलिसी टर्म के बीच में हो जाती है तो उस केस में क्या मिलेगा। अगर हम बात करें रेगुलर प्रीमियम की, जो हमने इस एग्जांपल में चूज किया है, तो उसमें कैलकुलेशन इन तीन तरीके से होगी। सबसे पहली है सालाना प्रीमियम का 7 गुना और या फिर 105% जो आपका प्रीमियम जमा हुआ उसका, या फिर बेसिक सम एश्योर्ड, जो भी इन तीनों में से ज्यादा होगा आपको वो मिलेगा। और दोस्तों अगर हम बात करें सिंगल प्रीमियम की, अगर इस यहाँ पर किसी ने सिंगल प्रीमियम मोड चूज किया होता तो उसे क्या मिलेगा, तो उसे सबसे पहली कंडीशन ये होती है कि 125% ऑफ सिंगल प्रीमियम, यानी कि जो आपने सिंगल प्रीमियम दिया उसका 125% मिलेगा, या फिर आपको बेसिक सम एश्योर्ड मिलेगा। इन दोनों में से जो भी ज्यादा होगा आपको वही मिलेगा। दोस्तों इस प्लान के अंदर कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट लेने के लिए कुछ राइडर भी अवेलेबल हैं, जो केवल दो ही राइडर हैं। सबसे पहला राइडर है ADDB, यानी कि accidental death disability benefit rider.
या फिर ए बी राइडर यानी कि एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर। आप इन दोनों में से कोई भी राइडर अपनी इस पॉलिसी के अंदर ले सकते हैं। और अगर आप इन दोनों ही राइडर्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। दूसरी चीज, इसके अंदर प्रीमियम पेमेंट मोड क्या क्या अवेलेबल है। अगर हम रेगुलर की बात करें तो वहां पर दो मोड ही अवेलेबल हैं, हाफ ईयरली और ईयरली, यानी कि छमाही और सालाना। बाकियों की तरह नहीं है कि इसमें मंथली मोड, क्वार्टरली मोड भी मिल जाए। यहाँ पर सिर्फ आपके पास दो ही मोड अवेलेबल है। और अगर सिंगल की बात करें तो वहां पर तो आपको क्लियर ही है, सिर्फ एक बार ही पैसा देना होगा। यहाँ पर ग्रेस पीरियड भी मिलता है आपको इस पॉलिसी के अंदर। अगर आप कोई भी मोड चूज करते हैं हाफ ईयरली या ईयरली में से, आपको 30 दिन का ग्रेस पीरियड मिलेगा। मतलब अगर आप ड्यू डेट के टाइम पर जमा नहीं कर पाते हैं पॉलिसी को तो आपको एक्स्ट्रा 30 दिन मिल जाते हैं, जिससे कि आप अपनी पॉलिसी को जमा कर पाएं बिना लेट फी के। दोस्तों, वैसे तो LIC के पास दो टर्म इंश्योरेंस और अवेलेबल हैं, लेकिन उन टर्म इंश्योरेंस में और इस टर्म इंश्योरेंस प्लान में डिफरेंस इतना है कि जो अमाउंट मैच्योरिटी पर नहीं मिलता वो इस पॉलिसी के अंदर मिलता है। मतलब टर्म इंश्योरेंस के अंदर पैसा सिर्फ तभी मिलता है जब पॉलिसी टर्म के बीच में डेथ हो जाती है। लेकिन LIC ने आपको यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत प्लान दे दिया है, जिसमें अगर कुछ नहीं होता टाइम पीरियड के बीच में तो आपको मैच्योरिटी पर जो आपका पैसा जमा होता है वो वापस रिटर्न कर दिया जाता है। लेकिन बाकी उन दोनों प्लान में, बल्कि LIC के ही दोनों टर्म इंश्योरेंस प्लान में ही नहीं, प्राइवेट कंपनी के टर्म इंश्योरेंस प्लान में भी कोई मैच्योरिटी नहीं है। और दोस्तों, बाकी पॉलिसियों में आपके साथ ये रहता है कि उसमें लोन मिल जाता है, लेकिन इस पॉलिसी के अंदर कोई भी लोन नहीं मिलेगा। यहाँ पर लोन का कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। और इस पॉलिसी को सरेंडर भी किया जा सकता है, वो भी दो साल के बाद। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस पॉलिसी को सरेंडर करने की सोचें ही ना, क्योंकि हमने ये अपने परिवार के लिए ही लिए। क्यों लिए, कैसे लिए, टर्म इंश्योरेंस किस लिए लेते हैं, उसे जानने के लिए मैंने उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, वहाँ उसे देख सकते हैं हमारे चैनल पे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर सिंगल प्रीमियम की बात करें तो यहाँ पर उसे हम कभी भी सरेंडर कर सकते हैं, कभी भी जब आपका मन करे। और अगर आप सरेंडर वैल्यू जानना चाहते हैं अपनी पॉलिसी की तो उसके लिए आप सिर्फ एक कॉल से पता कर सकते हैं, उसका तरीका यहाँ इस वीडियो में मिल जाएगा। या फिर आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर मुझे आप अपना पॉलिसी नंबर सेंड कीजिए, मैं आपको बता दूंगा। लेकिन वहाँ पर तभी कांटेक्ट करें जब आप खुद से इस काम को नहीं कर पाएं। दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी LIC की पॉलिसी है या आप लेने की सोच रहे हैं या फिर आप जानना चाहते हैं उन पॉलिसी पर क्या लोन अमाउंट हो सकती है, क्या सरेंडर वैल्यू हो सकती है, उसे आप घर बैठे जान सकते हैं मेरी बनाई हुई वीडियो देखकर सिर्फ एक कॉल में। वो कैसे, उसे जानने के लिए आप वीडियो देख लीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इस नए टर्म इंश्योरेंस प्लान की वजह से जो लोग टर्म इंश्योरेंस लेना पसंद नहीं करते थे क्योंकि वहां पर मैच्योरिटी के टाइम पर कोई भी अमाउंट नहीं मिलता था, वो अब आराम से इस प्लान की वजह से ले सकते हैं टर्म इंश्योरेंस प्लान, क्योंकि यहाँ पर उनका पैसा वापस लौटा दिया जाएगा अगर उस टाइम पीरियड के बीच में कुछ नहीं होता है तो। है ना बहुत बढ़िया बात। आपको कैसा लगा ये प्लान, मुझे एक बार अपने कमेंट में राय दीजिए कि ये प्लान आपको कैसा लग रहा है। अगर इस वीडियो को कोई भी LIC एजेंट देख रहा है तो उनके लिए मैंने स्पेशल आनंदा सीरीज बनाई हुई है, जिसमें वो ये जान सकते हैं कि पॉलिसी को ऑनलाइन कैसे करते हैं, उसका सारा का सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मैंने वहाँ बताया हुआ है। और अगर वहाँ पर कोई भी एरर आता है उसके लिए भी मैंने वहाँ सॉल्यूशन दिया हुआ है। आप सारी चीज़ें अपने मोबाइल से एक क्लिक में कर सकते हैं, चाहे वो कोविड रिपोर्ट निकालनी हो, चाहे वो आधार की ऑफलाइन केवाईसी फाइल डाउनलोड करना हो, या फिर चाहे आनंदा के पोर्टल पर डायरेक्ट जाना हो, सब कुछ है वहाँ पर। एक बार उस सीरीज़ को ज़रूर देख लेना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और चैनल पे आप विजिट करके भी देख सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये प्लान समझ आ गया होगा। लेकिन दोस्तों जैसे ही इस प्लान का प्रीमियम कैलकुलेशन आ जाएगा मैं आपको वीडियो के जरिए इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी आपको पता पड़ पाएगा, और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, जैसे ही मैं वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि इस प्लान का प्रीमियम कैलकुलेशन आ गया है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो और अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।